सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का पोषण ट्रैकर ऐप की एक नई वीडियो में। मैं रितेश कुमार, आज मैं आप सभी को पोषण ट्रैकर ऐप की एक नई अपडेट के बारे में जानकारी देने जा रहा हूं, जो कि आप सभी आंगनबाड़ी बहनों के लिए ये अपडेट काफ़ी अच्छी अपडेट आई है। यहां पे मैं आपको बता दूं कि 13.7 का एक नया वर्जन आ चुका है और इस अपडेट के साथ एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम को भी सॉल्व किया गया है। जैसे कि 0 से 6 वर्ष के बच्चे का हम लोग पोषण ट्रैकर ऐप में आधार वेरिफिकेशन नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनका अभी तक आधार कार्ड नहीं बना है, तो वहाँ पे हम लोग उनका आधार वेरिफिकेशन नहीं कर पा रहे थे। तो इस अपडेट के बाद अब आप लोग किसी भी बच्चे का आधार वेरिफिकेशन आसानी से कर पाएंगे। जी हाँ, आप लोग के लिए ये अच्छी अपडेट है। आप लोग इस वीडियो में बने रहिए, वीडियो को आप लोग कंटिन्यू एंड तक देखिए। मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कौन-कौन ऐसे बच्चे हैं जिनका यहाँ पे आधार वेरिफिकेशन होगा और किनका अभी यहाँ पे आधार वेरिफिकेशन नहीं हो पाएगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि पोषण ट्रैकर ऐप की नई नई अपडेट के बारे में जानकारी सबसे पहले आप तक मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। देखिए, सबसे पहले हम यहाँ पे एरो पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद नीचे आके आप लोग देख पाएंगे 13.7 का ये अपडेट आ चुका है। और यहाँ पे जो अपडेट है व्हाट्स न्यू में यहाँ पे देख सकते हैं 12 मई को यहाँ पे ये अपडेट किया गया है। पहला अपडेट क्या है पहले यहाँ पे देख लेते हैं। Allow parents Aadhaar for child beneficiary verification, यानी कि जो भी बच्चे हैं उनके पेरेंट्स का आधार कार्ड को यहाँ पे अलाउ कर दिया गया है, यानी उनके पेरेंट्स के आधार कार्ड से उनका आधार वेरिफिकेशन कर सकते हैं। दूसरा यहाँ पे है माइनर बग फिक्सेस, यानी कि जो छोटी मोटी प्रॉब्लम पोषण ट्रैकर ऐप में चलती है उसको यहाँ पे ठीक कर दिया गया है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे प्ले स्टोर में आ जाना है और आपको यहाँ पे लिखना है पोषण ट्रैकर। पोषण ट्रैकर लिख के जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने इस प्रकार के पेज ओपन हो जाएंगे। यहाँ पे आपको अपडेट करने का ऑप्शन आ जाएगा, आप लोग सिंपली इसको अपडेट कर लीजिएगा। हम यहाँ पे अपडेट कर चुके हैं तो इसको सिंपली हम लोग ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद इस प्रकार से आप लोग होम पेज पे आ जाएंगे। होम पेज पे आने के बाद यहाँ पे बेनिफिशरी वाली कैटेगरी को ओपन करेंगे। यहाँ पे बच्चों की कैटेगरी आ जाएगी। और जैसे कि आप सभी को पता ही है कि जो 6 माह से 3 साल वाले बच्चे हैं जिनको हम लोग टी एच आर देते हैं, तो यहाँ पे आधार वेरीफाई हम लोग कर पाते हैं, तो इन बच्चों का भी हम लोग टी एच आर का फॉर्म आसानी से भर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे किसी एक बच्चे के कैटेगरी को ओपन करते हैं और देखते हैं किस प्रकार से आधार वेरिफिकेशन का ये अपडेट आया है। जैसे कि यहाँ पे मान लीजिए किसी एक बच्चे के नाम के, नाम के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे कि हम सभी लोग जानते हैं, यहाँ पे वेरीफाई करने के लिए वेरीफाई वाले ऑप्शन पे जाते हैं। यहाँ पे आने के बाद एक मैसेज आपको देखने को मिलेगा, please verify Aadhaar to avail the बेनिफिट्स ऑफ पोषण अभियान, यानी कि जो भी बच्चे हैं उनका आधार वेरीफाई करने को बोला जा रहा है ताकि पोषण अभियान के तहत जो भी बेनिफिट्स हैं उनको यहाँ पे दिया जाए। यहाँ पे आधार संख्या पूछ रहा है और यहाँ पे वेरीफाई आधार का ऑप्शन दिखा रहा है। यहाँ पे वेरीफाई आधार वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे मांग रहा है यह स्थान आवश्यक है, यानी कि बिना आधार का यहाँ पे हम लोग इसको वेरीफाई नहीं कर पाएंगे। लेकिन चलिए यहाँ पे हम आपको प्रोफाइल अपडेट में चल के दिखाते हैं कि क्या चेंजेस किए गए हैं। यहाँ पे इस बच्चे के प्रोफाइल अपडेट में आएंगे। प्रोफाइल अपडेट में आने के बाद यहाँ पे आप लोग एक चेंज देख पाएंगे, जैसे कि आ, बच्चे के नाम के नीचे आधार कार्ड का ऑप्शन दिखा रहा था तो उस ऑप्शन को यहाँ से हटा दिया गया है और जो बाकी डिटेल्स पहले दिखा रहा था वैसा ही अब भी दिखा रहा है। लेकिन यहाँ पे आप लोग जैसे ही न्यू रजिस्ट्रेशन वाले पे आएंगे तो यहाँ पे आपको एक बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। न्यू रजिस्ट्रेशन वाले पे आएंगे तो यहाँ पे आपको नेम ऑफ चाइल्ड का ऑप्शन दिया गया है और यहाँ पे आधार नंबर ऑफ चाइल्ड का ऑप्शन दिया गया है। लेकिन यहाँ पे देखिए क्या दिखा रहा है, child does not have Aadhaar, यानी कि अगर बच्चे के पास आधार नहीं है तो यहाँ पे नहीं पे सिलेक्ट करेंगे। अगर बच्चे के पास आधार कार्ड है तो यहाँ पे आधार नंबर डालेंगे और सबमिट कर देंगे। यहाँ पे एक बदलाव आपको यहीं पे देखने को मिलेगा कि बिना आधार कार्ड के बच्चे का यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। यहाँ पे जो बच्चे का माता पिता का नाम है वो डालेंगे और जो बच्चे के माता पिता का मोबाइल नंबर है वो डाल के यहाँ पे सबमिट कर देंगे। यानी कि कहने का मतलब है कि जो नए बेनिफिशरी हैं यानी नए बच्चे हैं उनका यहाँ पे बिना आधार का आप लोग एंट्री कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे अभी जो पहले से रजिस्टर्ड बच्चे हैं उनका यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं दिया गया है जिससे कि हम लोग आधार वेरिफिकेशन कर पाएँ। उम्मीद है जल्द ही कोई ना कोई फिर से अपडेट आएगा जिसके बारे में हम आपको जानकारी देंगे कि किस प्रकार से जो पुराने वाले बच्चे हैं उनका आधार वेरिफिकेशन किया जाएगा, क्योंकि हम सभी बच्चों के डिटेल्स को चेक कर चुके हैं, कहीं पे भी वेरीफाई आधार का ऑप्शन नहीं जोड़ा गया है। इसके बारे में हमें कोई और भी इन्फॉर्मेशन मिलती है तो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताएंगे। जैसे कि और भी जो यहाँ पे माइनर बग फिक्सेस में बदलाव किए गए हैं, जैसे कि यहाँ पे जो होम विजिट शेड्यूल है यहाँ पे अभी पहले जैसा था वैसा ही दिखा रहा है, अभी लेट वाले ऑप्शन को यहाँ पे कोई भी बदलाव नहीं किया गया है। तो देख सकते हैं इस प्रकार से यहाँ पे जो तेरह पॉइंट सेवन का नया अपडेट आया है इस प्रकार से आपको यहाँ पे ये सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। लेकिन यहाँ पे अभी कोई भी जो आधार वेरिफिकेशन का ऑप्शन है वो यहाँ पे नहीं दिखा रहा है। तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिएगा ताकि और भी आंगनबाड़ी बहनों को जानकारी मिल सके। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।